हैलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू मैं चानेल, तो आज हम यहाँ पे बात करने वाले हैं जाइनिंग रिपोट के बारे में जो हम UGC को पेचते हैं for the activation of JRIP तो JRIP के लिए हमें जाइनिंग रिपोट देना बहुत ही जरुरी होता है तो देखेंगे यहाँ पे किस तरह का जाइनिंग रिपोट होता है इसे कैसे फिल करते हैं और कैसे अप्लोड करते हैं तो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करने से पहले जो लोग मेरे चानेल पे न जाएगा जब आप टाइप करेंगे युजी सी एन एक्सर टू जिसे जॉइनिंग रिपोट कहते हैं ओके यहाँ पे जॉइनिंग रिपोट में कौन-कौन सी इंफॉर्मेशन फील अप करने हैं इसके बारे में बात करते हैं तो पहले तो यहाँ पे आपको अपना नाम लि पिकेट है जो आपको मिला है युजी सी से तो उसके राइट साइट पे आपका फोटो होगा और फोटो के जस्ट ऊपर आपको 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 नाम लिखना है Has Join the Department। आप किस Department में Join हो department का नेम लिखना है Then for Doing PhD और YMPL आप जो करते हैं उसे यहाँ पे लिख दीजी Then subject लिखना है आप किस subject में PhD या YMPL कर रहे हो Then under the ABO Scheme of the JRV next क्या है यहाँ पो आपको क्या करना है university grant commission with effect from तो यहाँ पे लिखना है कि आप कब से PhD को join करें हो मतलब आपका joining date PhD की क्या है यहाँ पे लिख दीजे then FNAN नमबर आपको मिल जाएगा आपके award letter के left side पे आपका नाम होता है उसके just उपर FNAN नमबर लिखा होता है तो आप लेकर यहाँ पे डाल सकते हो then he she belongs to आप किस category में हो यहाँ पे mention कर दीजे then आपको registration date लिखनी है आप कब से PhD को register हुए हो आपके confirmation letter के उपर register date होती है तो यहाँ पे आपको डालनी है then next क्या करना है जो award है जो student है जैरेप वाला उसे अपना यहाँ पे signature देना है आपका mobile number, email address, bank account number, IFSC core then आधार number इतनी information आपको यहाँ पे fill करनी है इस सारी process है आपको अपने laptop या computer पे wordpad पे करनी है then यहाँ पे आपके guide की signature आएगी then head of department signature और seal आएगी then register director principal अगर आप किसी private college या institute से PhD कर रहे हो वहाँ से आप अपने जैरेप एक्टिविट करना चाहते हो तो वहाँ के जो principal, director और register है उनकी signature और seal जाए यहाँ पे then इस सारी document आपको तयार कर लेनी है और इसके साथ page होता है जिसे annexer to A कहते है यहाँ पे लिखा है to whom it may concern तो A बे आपको fill up करना है यहाँ पे आपका नाम आएगा then whether the candidate disabled yes अगर yes होगा तो सिर्फ हमें yes और no लिखना है और यहाँ पे remark देना है इस तरह से पूरा fill करना है देन यहाँ पे आजाएगा HOD का sign or seal और register और principal और director का sign और seal तो इस तरह से दोनों form अच्छी से fill करने है fill करने के बाद सारे signature seals लेने है और बाद में हमको इसको scan करके PDF form में तैयार करके रखना है जब भी हम candidate linking करेंगे portal के ऊपर तब हम यह वहाँ पे upload करना पड़ता है तो friends यह थी आज की जानकारी इस तरह की जानकारी लेके हम next lecture में भी आएगे तब तब के लिए मेरे चानल को subscribe कीजिए और वीडियो को like कीजिए Thank you